Hello friends, you welcome in Sabka college. So friends, आज हम बात करने वाले हैं loops in programming कि प्रोग्रामिंग के अंदर हमारा लूप क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, लूप को समझने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि loops होते ही क्या हैं। देखिए यहाँ पे आपको एक वर्ड दिखाई दे रहा है लूप। लूप का मतलब क्या होता है कि जहाँ से आप स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब एक ऐसी कंडीशन जहाँ से आप स्टार्ट कर रहे हैं एंड जहाँ पर आप एंड कर रहे हैं, वो दोनों पॉइंट आपके एक सेम जगह पर होने चाहिए। वो क्या होता है आपका लूप। जैसे आप यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं एंड यहाँ पर आप जा रहे हैं, तो वो क्या हो गया, ये आपका एक लूप नहीं है, मतलब ये स्टार्ट पॉइंट है वो ये ए पॉइंट है एंड जो एंड पॉइंट है वो ये बी पॉइंट है। सो ये दोनों पॉइंट अलग-अलग हो गए। अभी हम इन दोनों पॉइंट्स को एक सिमिलर जगह पे लेके आते हैं। जब हम बात करूँ, यही हमारा स्टार्ट पॉइंट होगा एंड यही हमारा क्या होगा, एंड पॉइंट होगा। तो स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट दोनों क्या होंगे हमारे, यही होगा। तो यहाँ से हमारा जो डिस्टेंस है वो स्टार्ट होता है एंड यहाँ पे क्या होता है वो खत्म होता है। तो इस जो कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, अपना लूप। ठीक है फ्रेंड, मतलब जहाँ से आप अपनी रनिंग को स्टार्ट करते हैं एंड जहाँ पर आप उसको एंड करते हैं, वो दोनों ही जगह, वो दोनों ही पॉइंट आपके एक जगह पर होने चाहिए। तो क्या कर रहे हैं आप वहां पे लूप बना रहे हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से हमें अपनी प्रोग्रामिंग के अंदर, हमें अपनी प्रोग्रामिंग के अंदर इन लूप की जरूरत होती है। क्या जरूरत होती है, मान लीजिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। यहाँ पर हम यहाँ पे बात करते हैं कि आपको प्रिंट हेलो वर्ल्ड करना है। क्या आपको हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना है, और हेलो वर्ल्ड प्रिंट करने के लिए आपको कितनी बार वो प्रिंट करना है, टेन टाइम्स हेलो वर्ल्ड आपको प्रिंट करना है। तो क्या करेंगे वहां पे, आपको मतलब लूप के बारे में पता नहीं होगा तो क्या करेंगे आप वहां पे, सबसे पहले इंट मेन फंक्शन स्टार्ट कर देंगे, then print F print F print F, मतलब मल्टीपल टाइम्स आप इन कंडीशन को लिखेंगे। लेकिन अगर आपको पता होगा कि loops होते क्या हैं एंड loops किस तरीके से काम करते हैं, सो वहां पर आप क्या करेंगे, अपना थोड़ा एडवांस माइंड का यूज करेंगे एंड इसी स्टेटमेंट को सिर्फ एक सिंगल लाइन के अंदर एग्जीक्यूट करेंगे एंड आपका जो कोड है वो टेन टाइम्स इसको प्रिंट कर देगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखेंगे कि किस तरीके से हम इन loops को करेंगे यूज अपने वीएस कोड पर एंड कैसे हम प्रोग्रामिंग के अंदर अपनी जो कोड्स को है उसको थोड़ा और एडवांस बना सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं डेफिनेशन की, कि जो हमारी लूप की डेफिनेशन है वो होती क्या है। गाइस, आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के अंदर जो ये क्वेश्चन आएगा कि what is loops, explain its types, ये गाइस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड ये क्वेश्चंस आपका हर एग्जाम में आता ही आता है। तो देखिए, जिस तरीके से मैं डेफिनेशंस आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ वो आपको अभी याद हो जाएगी एंड आपको क्या करना है, इसको एक बार रिवाइज कर लेना है इस वीडियो को खत्म होने के बाद, जिससे क्या होगा कि आप ना इस डेफिनेशंस को भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए देखिए, loop in programming are used to repeat block of code. जैसे मैंने आपको बताया कि लूप क्या होता है, किसी भी काम को रिपीट करना, मतलब यहाँ पे मैंने स्टार्ट किया एंड यहाँ से मैं चलने लगा, ठीक है, यहाँ पे मैंने अपना रनिंग स्टार्ट की और ये मान लीजिए मैं हूँ एंड यहाँ पे मैंने पूरा रनिंग का एक चक्कर लगा लिया। ठीक है, मैं ये चक्कर कब तक लगा रहा हूँ, मेरे पास एक कंडीशन है। क्या मेरे पास एक कंडीशन है, मैं ये चक्कर कब तक लगाऊंगा, जब तक भाई मैं थक नहीं जाऊंगा, जब तक मैं टायर्ड नहीं हो जाऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, जब तक मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ये चक्कर लगाता रहूंगा। एंड मान लीजिए मैं कहीं पर टायर्ड हो गया तो वहां क्या कर दूंगा, मैं इस लूप को क्विट कर दूंगा। क्या, इस लूप को क्विट कर दूंगा एंड इस लूप से बाहर आ जाऊंगा, एक साइड में खड़ा हो जाऊंगा आकर। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्या होता है हमारा लूप। एंड इसी तरीके से सेम सिमिलर तरीके से अपने रियल वर्ल्ड की तरह हम अपने प्रोग्रामिंग के अंदर भी इसको क्वाइट कर सकते हैं एक कंडीशन चेक करके। तो देखेंगे किस तरीके से हम इसको काम करते हैं। तो सबसे पहले आपका फर्स्ट पॉइंट क्या हो गया, loop in programming are used to repeat a block of code until the specific condition is met. जब तक आपको एक स्पेसिफिक कंडीशन नहीं मिल जाती। मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक लूप बनाया था यहाँ पे, एंड मैंने एक कंडीशन के ऊपर, वो कंडीशन क्या थी कि जब तक मैं थक नहीं जाऊं, जब तक मैं इस लूप से बाहर नहीं आना चाहिए। एंड जब मैं थक जाता हूं तो क्या करूंगा, मैं इस लूप को क्विट कर दूंगा। उसी तरीके से हम अपने प्रोग्रामिंग के अंदर भी एक स्पेसिफिक कंडीशन को चेक करते हैं एंड वो कंडीशन मैट हो जाती है तो हम अपने लूप को वहां पे रोक देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। A loop statement, a loop statement allow programmer to execute a statement or group of statement multiple times without repetition of code. क्या बोला गया इसमें कि जो लूप पर स्टेटमेंट होती है वो क्या अलाउ करती है प्रोग्रामर्स को कि आप एक सिंगल स्टेटमेंट या एक ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स को मल्टीपल टाइम्स एग्जीक्यूट कर सकते हैं विदाउट रिपीटेशन ऑफ कोड। अब रिपीटेशन ऑफ कोड मैंने यहाँ पे आपको बताया कि रिपीटेशन ऑफ कोड होता क्या है। देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने रिपीटेशन ऑफ कोड किया। क्या, रिपीटेशन ऑफ कोड, इसका मतलब क्या होता है? देखिए आपने प्रिंट हेलो वर्ल्ड करना था एंड आपने क्या किया, एक ही कोड को बार बार यहाँ पे आपने एग्जीक्यूट किया। एंड मान लीजिए मैं यहाँ पे आपको बोल देता कि इसको 100 टाइम्स प्रिंट करिए, तो फ्रेंड्स आपका कितना टाइम वेस्ट होता एंड कितनी बार आप ये print print F print F type करते हैं। सो फ्रेंड्स इस चीज को अवॉइड करने के लिए, इस चीज से बचने के लिए हमने क्या किया है, हमने लूप को सीखा है। एंड लूप मैंने अभी क्या बताया आपको कि लूप एक क्या होता है, एक ऐसी रिपीटेड ब्लॉक ऑफ कोड के लिए हम स्टेटमेंट यूज करते हैं जो कि एक स्पेसिफिक कंडीशन आने पर हम उस कोड को रोक सकें। ठीक है, एंड मान लीजिए वो स्पेसिफिक कंडीशन मैट नहीं होती तो आपका जो लूप है वो क्या होगा गाइस, आपका इनफाइनाइट टाइम्स चल जाएगा। अभी इनफाइनाइट टाइम्स चलने का मतलब क्या है कि वो लूप आपका स्टॉप नहीं होगा जब तक आप उस कोड को स्टॉप नहीं करेंगे या फिर अपने कोड का जो टर्मिनल है उसको बंद नहीं करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपने उसको ओपन छोड़ दिया तो आपके कंप्यूटर की पूरी मेमोरी वो यूज कर लेगा एंड आपके पास शॉर्टेज हो जाएगी अपनी मेमोरी की। तो देखिए यहाँ पे हमने समझा कि लूप होता क्या है एंड अभी हम बात करते हैं कि लूप के क्या टाइप्स होते हैं।
देखिए there are mainly two types, यहाँ पे इसने बात की there are mainly two types and two types कौन कौन से हमारे। सबसे पहला टाइप है हमारा entry control loop and second type है हमारा एग्जिट कंट्रोल लूप। अभी हम लूप को दो तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, एक क्या एंट्री कंट्रोल एंड एक क्या एग्जिट कंट्रोल। अभी entry control and exit control क्या होता है यहाँ पे हम देखिए, in entry control loop the test condition is checked before entering the main body. आपके मेन बॉडी के अंदर जाने से पहले आपकी टेस्ट कंडीशन चेक हो जाएगी कि आपको कब रुकना है। जैसे मैंने आपको यहाँ बात बताई कि हमने यहाँ पे एग्जांपल लिया कि गाइस यहाँ पे एक टीचर खड़ा है, ठीक है। वो टीचर क्या बोलता है कि तुम पहले मेरे को ये बता दो कि तुम रुकोगे कब, उसके बाद मैं तुम्हें ग्राउंड में जाने में अलाउ करूंगी। जैसे टीचर ने आपसे पूछ लिया एंड आपने बोला मैम जब तक मैं यहाँ पे थक नहीं जाऊंगा, जब तक मैं इस लूप से या इस ग्राउंड से बाहर नहीं आऊंगा। आपका टीचर बोलता है ठीक है आप जाइए। तो मतलब आपका टीचर क्या करेगा, आप यहाँ पर आपने लूप स्टार्ट किया, ठीक है, यहाँ से इस पॉइंट से आपने लूप स्टार्ट किया एंड यहाँ से आप चलना स्टार्ट कर रहे हैं, चलते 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 आप अगेन स्टार्ट पोजीशन पे आते हैं। स्टार्ट पोजीशन में आने के बाद आपका टीचर पूछता है आपसे फिर कि बच्चे जो आपका जो टायर्डनेस है, आपको थकान हो रही है नहीं हो रही, आप यहाँ पे रिप्लाई करते हैं नहीं मेरे को अभी थकान नहीं हो रही। देन आप क्या करते हैं, अपना दूसरा राउंड कंटिन्यू करते हैं। इसी तरीके से आपका टीचर हर एक राउंड पे जब आप एक राउंड कंप्लीट करेंगे आपसे हर एक बार पूछेगा कि आपको टायर्डनेस हो रही है या नहीं हो रही। आपको टायर्डनेस हो रही है तो क्या करेंगे, आप अपने लूप से बाहर आ जाएंगे, वरना आप अपने लूप को कंटिन्यू करेंगे। तो ये दो कंडीशंस को हम चेक करने वाले हैं, किस तरीके से चेक करेंगे चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमने एंट्री कंट्रोल के बारे में पढ़ा क्या कि एंट्री कंट्रोल कब होगा, जब आप अपने जो मेन बॉडी है उसके अंदर एंटर कर रहे हैं, मतलब आप अपना लूप स्टार्ट कर रहे हैं उससे पहले आपकी कंडीशन चेक हो रही है। लेकिन एग्जिट कंट्रोल के अंदर क्या होगा कि पहले आप पूरा चक्कर लगा लेंगे, उसके बाद आपका टीचर पूछ रहा है कि हाँ भाई अपनी कंडीशन तो बताओ, मतलब आपने एक चक्कर तो लगाना ही लगाना है, उसके बाद आप अपनी कंडीशन बताएंगे। जैसे यहाँ पे होता है do while loop. Do while loop guys आपको इसके नाम से पता चल रहा है, डू मतलब पहले आप काम करेंगे, उसके बाद वाइल, उसके बाद आप कंडीशन चेक करेंगे। सो, इसको भी पढ़ते हैं क्या, in exit control loop the test condition is evaluated at the end of loop body. क्या बोल रहा है कि जो टेस्ट कंडीशन होती है वो चेक होगी कब, आपके लूप बॉडी के एंड के टाइम, मतलब पहले आप अपना पूरा लूप कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद आपकी क्या होगी, आपकी टेस्ट कंडीशन चेक होगी। जैसे यहाँ पे इसने बोल दिया आपको कि the loop body will be execute at least once, मतलब कम से कम गाइस आपकी एक बार तो ये लूप की बॉडी एग्जीक्यूट होगी, आपको एक बार चक्कर लगाना पड़ेगा। Irrespective of whether the condition is true और फॉल्स, कब तक लगाना पड़ेगा उसके बाद ये चेक करेगा कि आपकी कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है। इसका एग्जांपल बता दिया मैंने guys, do while loop is exit control loop and यहाँ पे for loop and while loop क्या होता है आपका एंट्री कंट्रोल लूप।
सो यहाँ पे गाइस इस डेफिनेशंस को बिल्कुल अच्छे से कर लेना, क्योंकि एग्जाम्स के अंदर आप इस तरीके से बिल्कुल फॉर्मेट के अंदर लिख के आएंगे तो आपको पूरे पूरे मार्क्स मिलेंगे, कोई भी टीचर आपका मार्क्स नहीं काट पाएगा। एंड गाइस इस चैप्टर के जो नोट्स हैं, इस जो लूप वाला जो आपकी टॉपिक है इसका नोट्स आपको कहाँ मिलेंगे, डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहां पर जाके आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए देखिए, यहाँ पे हमने बात की loops की and entry control and exit control के बारे में हमने बात कर ली। अब एंट्री कंट्रोल के बारे में बात करते हैं सबसे पहले। सबसे पहले हमारा आता है for loop, then आता है हमारा while loop. अभी for loop क्या होता है, देखिए for loop का मतलब होता है कि यहाँ पे आपकी सबसे पहले एक फॉर नाम की एक जो कीवर्ड है वो लिखी जाती है। देन क्या करते हैं, आप तीन कंडीशन को देखेंगे। सबसे पहले आपको तीन कंडीशन और एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे हम तीन कंडीशन देखेंगे। सबसे पहले जो कंडीशन है वो क्या है हमारी, आइट्रेशन, आइट्रेशन एक्सप्रेशन। तो आइट्रेशन का मतलब क्या होता है, इसको आप एक और चीज बोल सकते हैं क्या, स्टार्टिंग एक्सप्रेशन। मतलब iteration expression and starting expression होती क्या है। देखिए गाइस, आपको, आप मान लीजिए लूप स्टार्ट कर रहे हैं, आपको गाइस स्टार्ट पॉइंट तो पता होगा कि आप कहां से लूप स्टार्ट कर रहे हैं। एंड गाइस एक आपका एंड पॉइंट होगा कि मतलब आप कब तक लूप के अंदर चलेंगे। एंड पॉइंट तो आपका सेम होगा, ये आपका स्टार्ट होगा एंड यही आपका एंड होगा। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। ये पॉइंट क्या होता है आपका, आइट्रेशन एक्सप्रेशन या स्टार्टिंग एक्सप्रेशन। मतलब आप अपने कंपाइलर को बता देंगे कि आप कहां से अपना लूप है वो स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पे हम एग्जांपल भी देखेंगे जिससे आपको अच्छे से समझ आएंगे तीनों कंडीशन के बारे में। सेकंड होती है क्या हमारी टेस्ट कंडीशन। सेकंड हमारी क्या होती है, टेस्ट कंडीशन। एंड थर्ड क्या कंडीशन होती है हमारी, अपडेटिंग एक्सप्रेशन। अपडेटिंग एक्सप्रेशन। देखिए टेस्ट कंडीशन का मतलब क्या है यहाँ पे, टेस्ट कंडीशन का मतलब है कि आप टेस्ट करने वाले हैं अपने कोड को कि आपका जो लूप है वो कहाँ तक चलेगा। आपकी जो कंडीशन देंगे, मान लीजिए आपने अपनी कंडीशन दी कि मैं जब तक थकूंगा नहीं, जब तक मेरे को टायर्डनेस नहीं होगी, जब तक मैं अपना जो राउंड है वो लगाना नहीं रोकूंगा, ठीक है। तो उसके अंदर क्या हुई, आपकी टेस्ट कंडीशन चेक हो रही है हर बारी जब आप अपने स्टार्टिंग पॉइंट पे आ रहे हैं। उसी तरीके से अपडेटिंग एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है कि आपने एक चक्कर लगाया, उसके बाद आपको दूसरा चक्कर लगाने के लिए एक अपडेटिंग एक्सप्रेशन लिखनी पड़ेगी, मतलब आपको अपना आइट्रेशन को बढ़ाना पड़ेगा। ये गाइस अपने रियल वर्ल्ड से थोड़ा अलग है। सो इसको क्या करेंगे हम कंपाइलर के थ्रू समझेंगे कि कंपाइलर किस तरीके से समझता है अपने अपडेटिंग एक्सप्रेशन को। तो चलिए यहाँ पे हमने तीनों एक्सप्रेशन के बारे में समझ लिया, iteration expression, test condition and updating expression. ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे बात करते हैं अपने for loop के बारे में। सबसे पहले देखेंगे for loop क्या होता है। So for loop in C is a repeating control structure. क्या रिपीटिशन कंट्रोल स्ट्रक्चर, जिसके अंदर हमने बात की थी अपने लूप का कि लूप क्या होता है, एक रिपीटिशन कंट्रोल सिस्टम होता है जो क्या करता है आपके लूप को कंट्रोल करता है, and that allow programmer to write a loop that will be execute a specific number of times.
गाइस सिमिलर तरीके की मतलब लूप की डेफिनेशन है ये। एंड for loop के मेनली क्या है, for loop enable programmer to perform n number of steps together in a single line. Mainly इस लाइन को आप ध्यान रखना है क्या, इन अ सिंगल लाइन, एक सिंगल लाइन के जरिए आपको एक क्या करेगा, ये प्रोवाइड करेगा पूरा कोड लिखने के लिए एक जगह। सिंगल लाइन के थ्रू ये आपकी एंड टाइम परफॉर्मेंस कर सकता है, मतलब आप अपना कोड एंड टाइम रन कर सकते हैं एक सिंगल लाइन के थ्रू। उसी तरीके से हम देखेंगे कि किस तरीके का इसका सिंटेक्स है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्या सिंटेक्स, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना है फोर। आप अपने कंपाइलर के अंदर क्या लिखने वाले हैं, सबसे पहले फोर, एंड फोर क्या आपका कीवर्ड है। कीवर्ड क्या होता है गाइस, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बना रखी है, बिल्कुल अच्छे से मैंने कीवर्ड, वेरिएबल, कॉन्स्टेंट्स, आइडेंटिफायर्स, इन सभी के बारे में एक्सप्लेन कर रखा है। एंड देखिए फोर लिखने के बाद आपको क्या करना है, राउंडेड ब्रैकेट स्टार्ट कर देना है, ठीक है। राउंडेड ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद आपको अपने तीन कंडीशन यहाँ पे डिक्लेयर कर देनी है। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन कंडीशन कि आप लूप कहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। ये क्या आपके स्टार्टिंग पॉइंट, आपका क्या है स्टार्टिंग पॉइंट। सेकंड गाइस आपकी टेस्ट कंडीशन, टेस्ट कंडीशन की आप कहाँ तक अपना लूप एग्जीक्यूट करेंगे, कब तक अपना लूप, लूप है एग्जीक्यूट करेंगे, ये क्या आपकी टेस्ट, ये टेस्ट करेगा आपकी कंडीशंस को। थर्ड जो एक्सप्रेशन है वो क्या आपकी अपडेशन एक्सप्रेशन, मतलब आप अपने जो लूप है उसको किससे अपडेट कर रहे हैं, टू टाइम्स अपडेट कर रहे हैं, थ्री टाइम्स अपडेट कर रहे हैं, वन टाइम अपडेट कर रहे हैं, जिसको हम क्या करते हैं अपने इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट ऑपरेटर्स का यूज करके इसको ऑपरेट करते हैं, ठीक है। इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट ऑपरेटर भी मैंने बता रखे हैं आपको क्या होता है। ऑपरेटर इन सी वाली वीडियो के अंदर आप जाके देख सकते हैं, लिंक मैं आपको आई बटन के अंदर दे दूंगा। साथ ही डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको सभी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके आप हर एक वीडियो एक्सेस कर सकते हैं टॉपिक वाइज, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे बात करते हैं अपने for loop के बारे में। For loop हमने कीवर्ड्स लिखा, सबसे पहले for keyword, then rounded bracket, then तीन कंडीशन को लिखना है एंड इन तीनों कंडीशन को सेपरेट करना है आपको इन कॉलम्स के साथ, ठीक है फ्रेंड्स। इन कॉलम्स के साथ आपको तीनों कंडीशन सेपरेट करनी है, इनको लगाना मत भूलना, इनको नहीं लगाएंगे तो क्या करेगा, जो आपका कंपाइलर है इस पूरी कंडीशन को एक सिंगल कंडीशन मान लेगा एंड आपकी जो इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन है उसको स्टार्ट नहीं करेगा, ठीक है फ्रेंड्स, एंड आपको एरर शो कर देगा। तो इनिशियलाइजेशन कंडीशन के अंदर आप लिखेंगे अपना जहां से आप लूप स्टार्ट करने वाले हैं, टेस्ट के अंदर लिखेंगे आप जब अपनी कंडीशन को कहां पर टेस्ट करेंगे एंड देन आप क्या कर देंगे, इंक्रीमेंट कर देंगे, डिक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। ये क्या है, उसके बाद क्या करने वाले हैं, हम अपने करली ब्रैकेट्स को स्टार्ट करेंगे एंड करली ब्रैकेट को बंद करेंगे। इन दोनों स्टार्ट एंड एंड के पॉइंट के बीच में जो आप लिखने वाले हैं, जो कोड आप लिखने वाले हैं, वो क्या होगी, आपकी बॉडी होगी आपके for loop की। यहाँ पे क्या होगा, आपका for loop एग्जीक्यूट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। ये सिंटेक्स को हम थोड़े एक एग्जांपल के जरिए समझते हैं कि किस तरीके से हम यहाँ पे अपना कोड परफॉर्म करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या होगा, फोर लिखने वाले हैं हम अपने, देन क्या करेंगे आप, इंट आई नाम से एक वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे जो क्या होगा आपका आइटरेटिव कंडीशन बताएगा कि कहाँ से आप अपना लूप स्टार्ट करने वाले हैं। So int I equal to zero, मैं गाइस जीरो से अपना कोड जो सॉरी लूप है वो स्टार्ट करने वाला हूँ, मतलब बिल्कुल जीरो से, ठीक है। एंड कब तक मेरा लूप चलने वाला है, ये क्या आपकी टेस्ट कंडीशन, ये क्या आपकी टेस्ट कंडीशन, मतलब I is less than N, जब तक आई लेस देन एन रहेगा, जब तक आई आपका लेस देन एन रहेगा, जब तक क्या करने वाले हैं अपने टेस्ट कंडीशन को चेक करने वाले हैं, ठीक है। एंड उसके बाद क्या कर देंगे आप, अपने आई को प्लस प्लस कर देंगे, मतलब आई को एक टाइम्स बढ़ा देंगे, मतलब आई प्लस वन करने वाले हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अभी उसके बाद क्या करेंगे आप, अपने लूप की बॉडी के अंदर लिखते हैं print F body of for loop which will be execute till N. अभी गाइस देखिए यहाँ पे आप एक एन आपने क्या लिया, यूजर से इनपुट लिया, एन की वैल्यू मान लीजिए आपने फाइव डाल दी, ठीक है, फाइव आपकी यहाँ पे आ जाएगी। अभी सबसे पहले क्या करेगा, for loop के अंदर आप आएंगे, सबसे पहले आपकी कंडीशन चेक करेगा, आप आइटरेशन कंडीशन की आपने कहाँ से लूप स्टार्ट करा है, जीरो से, ठीक है। अभी आई की वैल्यू कितनी है स्टार्टिंग के अंदर zero, then I is less than N, मतलब स्टार्टिंग के अंदर आई आपका जीरो है एंड आई जो है वो लेस देन फाइव है। फाइव क्यों है गाइस, यहाँ पे एन की वैल्यू क्या आ जाएगी फाइव, तो ये कंडीशन आपकी ट्रू हो गई, ठीक है। जीरो फाइव से छोटा है तो कंडीशन आपकी ट्रू हो गई। एंड आप क्या करने वाले हैं, अपने जो कोड है इस लूप को क्या करेंगे, एग्जीक्यूट कर देंगे, प्रिंट कर देंगे अपनी बॉडी को। एंड उसके बाद क्या होगा, जब आप इस करली ब्रैकेट से बाहर आएंगे तो क्या होगा, दोबारा आपका जो लूप है वो थर्ड वाली आइटरेशन कंडीशन को अपडेट कर देगा, मतलब आपके आई को एक टाइम्स बढ़ा देगा। सबसे पहले आपका आई था जीरो, जीरो यहाँ पे आया, आपका चेक हुआ कंडीशन की जीरो फाइव से छोटा है नहीं है, उसके बाद आपका लूप एग्जीक्यूट हो गया, देन आपका आई एक टाइम्स बढ़ गया, मतलब आई के अंदर प्लस वन हो गया। उसके बाद आई की वैल्यू जीरो थी, अभी प्लस वन होने के बाद कितना हो गया, आई की वैल्यू वन। तो अभी यहाँ पे आई की जगह, इस वाले आई की जगह, यहाँ पे मैं बता देता हूँ, इस वाले आई की जगह क्या होने वाला है, आपका जो कोड है वहां पे वन आ जाएगा। इस वाले आई की जगह आपका क्या आ जाएगा one, and one is less than N है या नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। ये क्या होने वाला है, आपका लूप का आइटरेशन होने वाला है। सो, इसी तरीके से हमने क्या किया, for loop के बारे में बिल्कुल डिटेल तरीके से अभी हमने पढ़ा नहीं है, for loop and while loop के बारे में बिल्कुल डिटेल विद कोड के साथ हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर पार्ट्स के अंदर, एंड देखेंगे इनके बीच में डिफरेंस। सबसे पहले आप बात कर लेते हैं while loop की, क्योंकि जल्दी जल्दी अपने वीडियो को कंप्लीट करते हैं, क्योंकि गाइस मैं यहाँ पे सिर्फ आपको थ्योरी बता रहा हूँ एंड इसे नेक्स्ट वीडियोस के अंदर मैं कंप्लीट प्रोग्राम के साथ आपको एक एक लूप को एक्सप्लेन करूंगा। सो देखिए फ्रेंड्स, while loop क्या होता है, while loops does not depend upon number of iteration, मतलब जो while loop है आपका किस पे डिपेंड नहीं करता कि कितनी आइटरेशन पे आप चल रहे हैं, ठीक है। In for loop the number of iteration was previously known to us.
But in the while loop the execution is terminated on the basic of the test condition. Guys ये डेफिनेशन है, थोड़ी सी आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रही होगी, लेकिन कुछ नहीं है, बिल्कुल इजी तरीके से इसका जब हम सिंटैक्स देखेंगे तब आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि क्या बोल रही है definition. So while loop does not depend upon the number of iteration. जो आपकी while loop है वो आपकी आइटरेशन पे डिपेंड नहीं करेगी गाइस, मतलब मे भी कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती। In for loop the number of iteration was previously known. For loop हम कब यूज करते हैं? जब हमें अपना स्टार्टिंग पॉइंट पता होता है कि कहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं। एंड while loop कब स्टार्ट करते हैं हम अपना? जब हमें अपना स्टार्टिंग पॉइंट पता ही नहीं होता। ठीक है friends, the execution is terminated on the basic of the test condition. And जो आपका एग्जीक्यूशन है कि कब आपका लूप बंद होने वाला है वो किस पे, अ, किस पे डिपेंड करता है? अपनी टेस्ट कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। If the test condition will become false, आपकी टेस्ट कंडीशन यहाँ पे फॉल्स हो जाती है, ठीक है, देन इट विल ब्रेक. आपका जो लूप है वो क्या हो जाएगा? ब्रेक कर जाएगा, बाहर आ जाएगा। And loop will be executed, while loop else body will be executed. And आपका जो एल्स के अंदर जो कोड लिखा हुआ वो क्या हो जाएगा? एग्जीक्यूट हो जाएगा। सो, इस वाली एल्स वाली लाइन को अभी आप छोड़ दीजिए, क्योंकि इसको हम जब प्रोग्राम लिखेंगे वो तब ये लाइन यूज होगी। अभी के लिए सिर्फ आप इतना ही करिए कि जब आपकी टेस्ट कंडीशन यहाँ पे ट्रू नहीं होती तो आप क्या हो जाएंगे? लूप से बाहर आ जाएंगे एंड यहाँ पे ब्रेक कर जाएंगे। ठीक है, इसके सिंटेक्स को देखेंगे। सबसे पहले आपको इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन यहाँ पे लिखनी पड़ेगी। गाइज आपको पता है कि कहाँ से आप स्टार्ट करने वाले हैं, सो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इंट आई इक्वल्स टू जहां से आप स्टार्ट करने वाले हैं वो पॉइंट आप यहाँ पे लिख देंगे। एंड आपको मान लीजिए पॉइंट नहीं पता कि आप कहाँ से लूप को स्टार्ट करने वाले हैं, सो गाइज कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि while loop बनना ही इसलिए होता है कि आपको अपना स्टार्टिंग पॉइंट नहीं पता होता तब भी आप अपने while loop को यूज कर सकते हैं। सो while loop किस तरीके से यूज करेंगे, while कीवर्ड सबसे पहले लिख देंगे अपने कंपाइलर के अंदर, सॉरी अपने टेक्स्ट एडिटर के अंदर। देन आप राउंडेड ब्रैकेट का यूज करेंगे। उसके बाद आपको सिंपल एक कंडीशन लिखनी है जो आपकी आपकी टेस्ट कंडीशन है, मतलब राउंडेड ब्रैकेट के अंदर क्या लिखने वाला है अपने टेस्ट कंडीशंस को, ठीक है। एंड देन आप अपने करली ब्रैकेट को यूज कर देंगे एंड उसके अंदर क्या करेंगे, अपने बॉडी लिखेंगे अपने while loop की। बॉडी लिखने के बाद लास्ट के अंदर जब आप लूप से बाहर आने वाले होंगे तो क्या कर देंगे, आप अपने अपडेटिंग एक्सप्रेशन को लिख देंगे, जहां पर हम क्या करते हैं अपने इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट दोनों चीजों को यूज करते हैं। जिस तरीके से मैंने आपको यहाँ पे for loop के अंदर बताया, यहाँ पे क्या हुआ, तीनों चीज initialization expression, test expression और अपडेटिंग एक्सप्रेशन तीनों चीज एक जगह आ गई। लेकिन while loop में क्या हुआ, इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन आपकी सबसे पहले बाहर लिखी जाती है आपके while loop से, टेस्ट कंडीशन आपके राउंडेड ब्रैकेट के अंदर लिखी जाती है एंड अपडेटिंग एक्सप्रेशन आपके करली ब्रैकेट्स के अंदर लास्ट के अंदर लिखी जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। सबसे पहले इंट मेन, इंट मेन मैंने क्या किया, यहाँ पे एक मेन फंक्शन बनाया, उसके बाद मैंने int i equals to two, initialization expression मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे i इक्वल्स टू टू, मतलब मेरे को टू से स्टार्ट करना है अपना कोड। ठीक है फ्रेंड्स, While i is less than ten, test condition मैंने लिखी, सबसे पहले while कीवर्ड लिखा, उसके बाद राउंडेड ब्रैकेट के अंदर मैंने टेस्ट कंडीशन लिखी while i is less than ten, जब तक i टेन से छोटा रहेगा तब तक हमें क्या करना है, अपना लूप चलाते रहना है। तो सबसे पहले i की वैल्यू कितनी थी, टू, यहाँ पे सबसे पहले कंडीशन चेक करेगा टू इज लेस देन टेन, हाँ गाइज ये आपकी कंडीशन ट्रू है। देन आपका ये करली ब्रैकेट के अंदर जो कोड लिखा है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, मतलब प्रिंट हेलो वर्ल्ड हो जाएगा। उसके बाद क्या होने वाला है, आपकी अपडेटिंग हो जाएगी एक्सप्रेशन, मतलब आई के अंदर एक प्लस हो जाएगा, आई प्लस वन हो जाएगा। आई की वैल्यू पहले कितनी थी टू, प्लस वन कितनी होगी थ्री। अभी आप बाहर आएंगे तो आई की वैल्यू यहाँ पे क्या हो चुकी है गाइज थ्री, ठीक है। अभी यहाँ पे दोबारा हम चेक करेंगे सेकंड कंडीशन के अंदर थ्री इज लेस देन टेन, हाँ फ्रेंड्स थ्री टेन से छोटा है, तो क्या करेंगे दोबारा इस लूप को यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देंगे, दोबारा आई क्या हो जाएगा हमारा इंक्रीज हो जाएगा। सो थ्री प्लस वन फोर, दोबारा यहाँ पे आएंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे फोर हो जाएगा। एंड फोर होने के बाद दोबारा आपकी कंडीशन यहाँ पे चेक होगी four is less than ten, and दोबारा आप अपने क्या कर देंगे लूप को एग्जीक्यूट कर देंगे। ये आप कब तक करेंगे, जब तक आपका टेन इज लेस देन टेन नहीं आ जाएगा, and ten is less than ten यहाँ पे आपका आ गया तो आप ये कोड यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, सीधा क्या कर जाएंगे आप अपने लूप से बाहर आ जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आप अपने लूप से क्या हो जाएंगे, बाहर आ जाएंगे। तो ये था हमारा while कंडीशन की while loop हम किस तरीके से यूज करने वाले हैं। लास्ट है हमारा do while loop. अभी do while loop क्या होता है गाइस, बिल्कुल इजी हमारा do while loop है। यहाँ पे हम बात करते हैं अपने do while loop की। देखिए the do while loop is similar to a while loop, बिल्कुल गाइस सिमिलर होता है आपके while loop की तरह। इसके अंदर एक डिफरेंस होता है क्या, but only the difference lie in the do while loop test condition which is tested at the end of the body. मतलब मैंने आपको बताया कि ये क्या है, एग्जिट कंट्रोल लूप है। मतलब आपकी टेस्ट कंडीशन कब चेक होगी, जब आप इस लूप से एग्जिट कर जाएंगे। ठीक है, in the do while loop the loop body will be execute at least once. एक बार तो गाइस आपका एग्जीक्यूट होगा ही loop body irrespective of the test condition, चाहे आपकी टेस्ट कंडीशन ट्रू हो या फॉल्स हो, आपको एक बार तो वो काम करना ही पड़ेगा। मतलब आप चाहे थके हो पहले से या फिर आप नहीं थके हो, आपको एक राउंड लगाना पड़ेगा ग्राउंड का। तो यहाँ अपना सिंटैक्स देख लेते हैं फटाफट। देखिए सिंटैक्स के अंदर सबसे पहले हमें क्या लिखना है, डू कीवर्ड लिखना है। डू कीवर्ड लिखने के बाद करली ब्रैकेट को स्टार्ट कर देना है। सीधा अपने लूप की बॉडी यहाँ पे लिख देंगे। लूप की बॉडी लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने एक चीज मिसिंग कर दी, क्या, इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन। अगर आपको अपना स्टार्टिंग पॉइंट पता है तो इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन लिख देनी है कि कहां से हम अपने कोड को स्टार्ट करने वाले हैं, वरना डिफॉल्ट के अंदर आपका जीरो से तो ये स्टार्ट कर ही देता है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हम बात करते हैं लूप बॉडी की। लूप बॉडी यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा, देन आपका एक्सप्रेशन अपडेट हो जाएगा। उसके बाद, उसके बाद आपका क्या होने वाला है, while कीवर्ड आप लिखने वाले हैं। While कीवर्ड लिखने के बाद राउंडेड ब्रैकेट के अंदर आप अपना क्या लिखेंगे, टेस्ट कंडीशन लिखेंगे। सो टेस्ट कंडीशन को चेक करने के लिए क्या करेंगे हम, लास्ट के अंदर अपने while loop के अंदर अपनी टेस्ट कंडीशन को लिख देंगे। एंड इस पूरे प्रोसेस को हम एक एग्जांपल के जरिए समझते हैं क्या करने वाले हैं। देखिए सबसे पहले हमने क्या किया, एक मेन फंक्शन यहाँ पे बनाया, मेन फंक्शन बना लिया। उसके बाद int i equals to two नाम से हमने क्या किया, एक इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन को डिक्लेयर कर दिया। मतलब i कहां से स्टार्ट करने वाला हूं, मैं टू से स्टार्ट करने वाला हूं। सो डू कीवर्ड मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया।
एंड करली ब्रैकेट का यूज करके मैंने क्या किया, एक प्रिंट एफ हेलो वर्ल्ड लिख दिया, ठीक है। उसके बाद मैंने अपनी आइटरेशन को एक्सटेंड कर दिया, मतलब आई की वैल्यू यहाँ पे इंक्रीज कर दी, टू से क्या कर दी, थ्री कर दी। लेकिन मैं बाहर आया, ये कोड आपका एक बार तो एग्जीक्यूट हो जाएगा, प्रिंट एफ आपका एक बार एग्जीक्यूट तो होगा ही होगा। देन क्या होगा, लास्ट के अंदर आप वाइल स्टेटमेंट लिखेंगे, उसके बाद आप अपनी कंडीशन लिखेंगे I is less than one, क्या आई लेस देन वन से छोटा है, तो क्या कर जाएगा, आपका जो लूप है वो एग्जीक्यूट कर जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इस तरीके से क्या किया हमने, अपना पूरा Do-while loop यहाँ पे समझ लिया। सो फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगे तो गाइज यहाँ पे लाइक करना एंड गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह की जो वीडियोस है मैं आपके लिए लाता रहूंगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। So friends thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।